नमस्कार दोस्तों, नमः शिवाय। jeevanjyoti channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज महाशिवरात्रि पर्व के विषय में बात करूंगी और इसकी सरल पूजा विधि बताऊंगी। महाशिवरात्रि जो कि महापर्व है, भगवान भोलेनाथ जी को प्रसन्न करने के लिए, भगवान भोलेनाथ जी से अपनी मनोकामना को कहने के लिए यह पर्व विशेष महत्वपूर्ण है। मान्यता है कि इसी दिन शिव शक्ति का मिलन हुआ था, अर्थात माता पार्वती जी और शिव जी का विवाह हुआ था। यह भी मान्यता है कि इसी दिन शिव जी का प्राकट्य हुआ था, अर्थात वह shivling के रूप में प्रकट हुए थे। तो इस दिन का महत्व बहुत ही विशेष है। वैसे तो प्रत्येक माह में मासिक शिवरात्रि आती है, लेकिन फाल्गुन मास कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि, जो कि रात्रि व्यापिनी तिथि होती है, उसी समय यह महाशिवरात्रि का पर्व मनाया जाता है। आइए इसकी सरल पूजा विधि जान लेते हैं। दोस्तों, चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक और शेयर भी कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में नमः शिवाय जरूर लिखिएगा। दोस्तों, वैसे तो पूजा विधि के विषय में बात करूं तो सबकी अपनी अपनी अलग अलग विधि होती है, अपनी अपनी श्रद्धा, अपनी अपनी भक्ति होती है। भगवान सिर्फ भाव के भूखे होते हैं, परंतु महाशिवरात्रि व्रत की बात है तो इसकी मैं पूजा विधि बता देती हूँ, आप सभी लोग इसको ध्यान से समझ लीजिएगा। दोस्तों, महाशिवरात्रि के दिन आप व्रत रखें या न भी रखें, पूजा विधि जरूर करें, पूजा जरूर करें। भगवान शिव जी को एक लोटा जल, बेलपत्र अवश्य अर्पित करें। आप चाहे तो मंदिर में जाकर, शिव मंदिर में जाकर भी पूजन कर सकते हैं, या फिर अपने घर में यदि आप shivling मंदिर में रखे हैं तब भी आप कर सकते हैं, या फिर parthiv shivling की स्थापना करके अर्थात मिट्टी से स्वयं ही shivling बनाकर भी आप पूजा कर सकते हैं। किसी भी प्रकार से आप पूजा कर सकते हैं। किसी विशेष परिस्थिति में यदि आप मंदिर नहीं जा सकते हैं या shivling की स्थापना नहीं कर सकते हैं तो अपने घर में ही भगवान शिव जी, माता पार्वती जी अर्थात पूरे शिव परिवार के साथ उनकी तस्वीर या प्रतिमा, फोटो रखकर भी आप पूजा कर सकते हैं। आइए जान लेते हैं इसकी विधि क्या है। आप पहले सामग्री बता देती हूँ, आप सभी लोग सामग्री देख लीजिए। लेकिन मैं ये भी बता देती हूँ कि कोई आवश्यक नहीं है कि सामग्री कोई भी कम पड़ जाए, नहीं है तो आप इसके लिए चिंतित ना हो। आप मानसिक रूप से उस सामग्री को अर्पित करें। अभिषेक के लिए, भगवान शिव जी की पूजा करने के लिए, उनका अभिषेक करने के लिए आप जल ले लीजिए, गंगा जल, गाय का घी, चंदन, पान का पत्ता, धूप, श्वेत पुष्प, मंदार पुष्प, भस्म, गंध, बेलपत्र, दीपक, शमीपत्र, कपूर, मिठाई, फल, शहद, दही, काला तिल, गाय का दूध, मेवा, गुलाब जल, गन्ने का रस, नारियल, जो कि साबुत नारियल होना चाहिए। नारियल, खंडित नारियल, टूटा हुआ नारियल भगवान भोलेनाथ जी को नहीं अर्पित किया जाता है।
सुपारी, जनेऊ, श्वेत वस्त्र। श्वेत वस्त्र नहीं है तो उसके जगह पे आप कलावा भी ले सकते हैं। आरती के लिए एक दिया, साथ में घी या तिल का तेल। ये सारी सामग्री हो गई। मैंने पंचामृत नहीं बताया इसलिए कि मैंने सभी सामग्री पंचामृत की अलग-अलग बताई है, जैसे कि गाय का दूध, दही, शहद, शक्कर, घी, सभी अलग-अलग बताया है। आप चाहें तो एक में सभी मिलाकर अर्थात पंचामृत बनाकर भगवान भोलेनाथ जी का अभिषेक कर सकते हैं। सबसे पहले आप शिव मंदिर में जाएं या फिर घर पे आपके shivling है तो आप स्वच्छ वस्त्र धारण करें, स्नान करें, स्वच्छ वस्त्र धारण करें। ध्यान रहे कभी भी शिव जी की पूजा में काले वस्त्र धारण ना करें। श्वेत वस्त्र या फिर महिलाएं हैं, माताएं बहनें, रंग बिरंगे वस्त्र पहने, हल्के रंग के वस्त्र पहने, परंतु काले रंग के वस्त्र बिल्कुल ही ना पहने। आसन बिछाकर बैठ जाएं। यदि आप घर पे हैं, मंदिर में हैं तो वहां जैसी भी व्यवस्था है आप जाएं। सबसे पहले गंगा जल डालकर साधारण जल में भगवान भोलेनाथ जी का अभिषेक करें। अभिषेक करने के बाद आप उन्हें पंचामृत से स्नान कराएं। चाहे तो पंचामृत एक ही में मिलाकर आप एक बार में स्नान करा सकते हैं या फिर अलग-अलग, जैसा कि मैंने बताया, दूध, दही, शहद, शक्कर, घी को अलग-अलग आप स्नान करा सकते हैं। फिर पंचामृत से स्नान कराने के बाद साधारण जल से फिर भगवान भोलेनाथ जी को स्नान कराया जाता है। स्नान कराने के बाद फिर हम उनका श्रृंगार करते हैं, अर्थात चंदन उन्हें अर्पित करते हैं, त्रिपुंड बनाते हैं। त्रिपुंड भगवान भोलेनाथ जी अर्थात shivling पर त्रिपुंड बनाने से विशेष फल की प्राप्ति होती है। ध्यान रहे कि सफेद चंदन या पीले चंदन से ही त्रिपुंड बनाएं। देखिए यहाँ पे एक बात और भी मैं बता दूं, ध्यान आ गया कि जहां तक कि आप सभी लोग जानते होंगे कि रोली, कुमकुम, हल्दी यह भगवान भोलेनाथ जी को और सिंदूर यह भ-, भगवान भोलेनाथ जी को अर्पित नहीं किया जाता। लेकिन कहीं-कहीं लोगों की यह भी मान्यता है कि इस दिन भगवान भोलेनाथ जी मा-, माता पार्वती जी का विवाह हुआ था, तो इसलिए इस दिन हल्दी और कुमकुम रोली भगवान भोलेनाथ जी को अर्पित की जाती है। आप लोग जैसा भी उचित समझें, आपके यहाँ जैसा भी आपके पुरोहित पंडित बताएं आप उस तरह से करें। ये दोनों ही मान्यताएं हैं, तो इसलिए आप लोग इसको देख लीजिएगा। अब बात आती है कि हाँ, साधारण जल से आपने स्नान करा दिया, फिर आप, अ, चंदन से त्रिपुंड बनाएं, उसके बाद उन्हें बेलपत्र, शमी पत्र अर्पित करें। श्वेत पुष्प मिल जाए तो अति उत्तम है, मंदार पुष्प हो या फिर नीले अपराजिता के फूल भी भगवान भोलेनाथ जी को बहुत ही प्रिय हैं। बेलपत्र पे यदि संभव हो तो आप राम राम लिखकर जरूर अर्पित करें। चाहे तो एक ही बेलपत्र अर्पित करें, लेकिन वह बेलपत्र कटा फटा ना हो, उसमें छिद्र न हो, किसी भी प्रकार से वह बेलपत्र खंडित न हो। यदि आप राम राम नहीं लिख सकते हैं तो सिर्फ सफेद या पीले चंदन से उस पर तिलक लगाकर भी आप बेलपत्र अर्पित कर सकते हैं। भगवान भोलेनाथ जी को तुलसी पत्र नहीं चढ़ाई जाती है, इस बात का ध्यान रखें।
शमी पत्र आप चढ़ाएं उन्हें। फिर आप मिष्ठान जो भी आप ले गए हैं, सात्विक कोई भोग मिष्ठान उन्हें अर्पित करें। अर्पित करने के बाद आप उन्हें धूप दिखाएं, धूप अगरबत्ती जो भी आप ले गए हैं उन्हें दिखाएं। एक दिया वहां पर प्रज्वलित कर दें। भगवान के शिव जी के मंदिर में दिया जलाने का विशेष महत्व होता है। जनेऊ अर्पित करें। श्वेत वस्त्र यदि आपके पास है तो श्वेत वस्त्र अर्पित करें, नहीं तो आप कलावा वस्त्र के भाव में, वस्त्र के रूप में आप कलावा भी अर्पित कर सकते हैं। इस प्रकार से भगवान भोलेनाथ जी की संपूर्ण पूजा करें। उसके बाद अंतिम में भगवान भोलेनाथ जी की आरती करें। अब बात आती है साथ ही साथ पूरे शिव परिवार की पूजा हमें करनी है। माँ पार्वती जी को स्नान कराएं, उन्हें सिंदूर अर्पित करें, उन्हें श्रृंगार की पूरी सामग्री अर्पित करें, पुष्प अर्पित करें, वस्त्र लाल रंग के वस्त्र उन्हें अर्पित करें या फिर कलावा ही आप अर्पित कर दें। साथ ही साथ श्री गणेश भगवान जी की पूजा करें, कार्तिकेय भगवान जी की पूजा करें और नंदी बाबा की पूजा करना बिल्कुल न भूलें। नंदी बाबा की पूजा विशेष रूप से करें, उन्हें भी सभी सामग्री जो कि मैंने बताई उन्हें अर्पित करें। ध्यान रहे कि जब आप पूजा कर रहे हैं, भगवान भोलेनाथ जी का अभिषेक कर रहे हैं, उस समय शिव तांडव स्तोत्र या फिर महामृत्युंजय मंत्र या फिर शिव चालीसा या ओम नमः शिवाय, नमः शिवाय, महिलाएं नमः शिवाय, पुरुष ओम नमः शिवाय, या फिर द्वादश ज्योतिर्लिंग स्तोत्र का पाठ या फिर शिव रुद्राष्टकम का पाठ, मतलब बहुत सारे मंत्र हैं, बहुत सारे चालीसा हैं, पाठ हैं, स्तोत्र हैं। आपकी जो भी सामर्थ्य हो, शक्ति हो, इच्छा हो, श्रद्धा हो, भाव हो, आप उसको जप करते रहें, बोलते रहें। इस प्रकार से भगवान भोलेनाथ जी की पूजा करें। अंतिम में उनकी आरती कर लें। इस प्रकार से अपनी मनोकामना उनसे कहें। मंदिर आप गए हैं तो घंटी जरूर बजाएं। पूजा करने के बाद आपके पास यदि समय है तो थोड़ी देर मंदिर के प्रांगण में या मंदिर की सीढ़ियों पर अवश्य बैठे। वहां बैठकर भगवान का ध्यान करें और उनके मंत्रों का जप करें। इस तरह से करने के बाद आप आएं अपने घर में, जो आपके घर का मंदिर है वहां भी भोग प्रसाद अर्पित करें। भगवान भोलेनाथ जी के साथ पूरे शिव परिवार की पूजा करें, आरती करें और भोग प्रसाद पूरे परिवार ग्रहण करें। इस प्रकार से बिल्कुल सरल रूप में भगवान भोलेनाथ जी की पूजा करें। वो तो साक्षात देवों के देव महादेव हैं, उनकी पूजा से सभी देवी देवता प्रसन्न हो जाते हैं और बहुत ही शीघ्र प्रसन्न होने वाले भगवान भोलेनाथ जी हैं। आप सभी लोग जानते हैं। आप सभी की मनोकामना पूर्ण हो। आप सभी लोगों को, मेरे सभी भाई बहनों को महाशिवरात्रि पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद दोस्तों। नमः शिवाय।